इन क्लाब बहुत बहुत शुक्रिया मेरी बात सुने के कभी अगर मेरी मुलाकात मोदी से हुई तो मैं मोदी को बोलूँगा ठाइंक्यू क्या बोलूँगा जोर से बोली मोदी ठाइंक्यू अब मोदी बूचेगा भईया ठाइंक्यू क्यूँ तो मैं बोलूँगा के मोदी तुम्हारे आने से पहले इस मुल्क का सम्विधान सिर्फ जज और वकील पढ़ा करते थे मगर तुम्हारे आने के बाद एक दस साल का बच्चा भी मुल्क का सम्विधान पर रहा है मोदी दूसरा ठाइंक्यू अब ठाइंक्यू क्यों दूसरा ठाइंक्यू इसलिए के मोदी तुम्हारे आने से पहले हिंदू मुस्लिम ये भूल गयते के हम भाई भाई हैं और जो मुसल्मान दिवाली के लड़ों से महरूम हो गया था और जो हिंदू इद की समयों से महरूम हो गया था मोदी के आने के बाद मुसल्मान को दिवाली की लड़ो और हिंदू की इद की समया भी मिल जाएंगी अब तो मोदी थाइंक यू और तीशरी बात मोदी हमें उस दिन का इंतजार है जब तुम अपने दोस्त अमिर्शा के तरह तरी पार जाओगे मौदी उस दिन का इंतजार है और हमें एक और दिन का इंतजार है आपने सुना है वो नजम हम देखेंगे लाजम है कि हम भी देखेंगे उसमें एक बहुत प्यारा लाइन है कि हम एहले सिफा, मर्दूदे हरम जब मसलत पे बैठाए जाएंगे यकीन माने, जब भी ये लाइन सुनता हूँ में मेरे लॉंगते खड़े हो जाते है क्योंकि मुझे मालूम है कि वो दिन दूर नहीं जब हम मसलत पे बैठाए जाएंगे वो गद्देदान मसलत हमारे जैसे अच्छे और सच्छे लोगों का इंतजार कर रहा है वो मसनद से हमें मोदी को उठा कर फेकना है और अच्छे इंसान को हाँ बैठाना है और वो दिन दूर नहीं कि वो मसलत हमारे इंतजार कर रहा है अब आप देखे कि किसी भी फाज में किसी भी फाज में पहली कतार में कौन खरा होता है पहली कतार में उस फौज का सबसे जाबास सिपाही खरा होता है उस फौज का सबसे जाबास सिपाही खरा होता है और ये लोग हमारे खिलाफ किसे भेज रहे हैं ये लोग हमारे खिलाफ पुलिस के वर्दी में RSS और ABVP के गुंडों को भेज रहे है और हमारी फाज में कौन है देखिए हम अपने आपको फाज कहते है 70 साल पहले हमने इस देश को आजाद कराने की लड़ाई लड़ी थी और ये आजादी की दूसरी लड़ाई है और ये लड़ाई इस मुलक के संविधान को बचाने की लड़ाई है और हम इस लड़ाई के सिपाई है और आप आग गुमा के देख ले हमारी आप पहली कतार में कौन करा है ये पाच साल की बच्ची दिख रही है चार साल का बच्चा दिख रही है ये हम में और उनमें फर्क है ये हमारे खिलाफ गुंदों को बेजेंगे हम इनके खिलाफ अपने मासूम बच्चों को खड़ा करेंगे ये मासूम बच्चे हमारे फाज है तो ये हम में और उनमें फर्क अब आप देखिए ये लोग आज सुभाज चन्र बोस ने किसे बताया भारत माता मैं आपको बताता हूँ ये लोग कहते हैं बोलो भारत माता कीज़े बोलो भारत माता कीज़े तो सुभाज चन्र बोस ने भारत माता किसे बताया सुनिए आप 1940 में सुभाष चंदर बोस को एक मुसल्मान आदमी यूसफ मारफानी एक करोर रुपए का चंदा देते है कितना का? एक करोर का चंदा देते है जब सुभाष चंदर बोस उस चंदे को लेने जाते है तो यूसफ मारफानी के घर में एक बूरी औरत होती है और वो बूरी औरत सुभास चद्रबोस को देखकर जोर जोर रोने लगती है तो सुभास चद्रबोस कहते हैं कि आ बूरी मा तू क्यों रोती है बूरी औरत कहती है कि मैं बूरी हूँ, मैं अंदी हूँ, मिरे पास एक करोर रुपए भी नहीं है तो मैं क्या दू इस देश के अजादी के लिए सुबाश चदर बोश कहते है तुम्हारे पास एक नौजवान बेटा है शैनवास खान तुम मुझे इस अपना बेटा दे दो मैं उसे अपनी फाज में भरती करूँगा वो मा अपने बेटे को सुबाश चदर बोश के हाथ में सौटी है कि सुबाश चदर बोश उस मा की कुर्बानी को देखकर उस मा को हिंदुस्तान की फाज के सामने ख़़ा करते है और कहते हैं कि हिंदुस्तान की फाज सुरो कि तुम मेंसे जिसने भी भारत माता को नहीं देखा इस मुसलमान बूरी मा को देख लो ये है भारत माता तो तुम हमसे मज़बर रस्ती कहो भारत माता की जै बोलने हमसे मत कहो हमसे कहते हैं कि जैश्री राम बोलो जैश्री राम बोलो हम इनसे कहना चाहते हैं कि राम का नाम बदनाम करना बंद करो राम सचाई के प्रतीक थे राम सचाई के प्रतीक थे और मोदी से बड़ा जूटा इस दुनिया में कोई नहीं राम ने अपना सत्ता छोड़ दिया था और वनवाश चले गै थे राम सक्ता छोड़कर वनवास चले गए थे और मोधी सक्ता पाने के लिए नजाने कितनी लाशों पर खड़ा है तो मोधी, राम प्रेमी नहीं, मोधी राम विरोधी है मोधी असली हिंदू नहीं, महत्मा गांधी असली हिंदू है मोधी असली हिंदू नहीं एक बार अचारे प्रमोट के साथ बैठा था मैं मैंने का अचारीय जी आप भी हिंदू, मोधी भी हिंदू तो आप दोनों में क्या फर्क है तो अचारे जी ने कहा कि मैं असली हिंदू हूँ और ये दुकानदार है जो दुकान चला रहा है तो वक्त आ गया है कि हम लोग मिलकर इनकी दुकानों को बंद करे मगर क्योंकि आज शाहिन बाग में औरते बैठी है तो मैं मर्दों का एक्जामपल नहीं दूँगा मैं सिर्फ औरतों का एक्जामपल दूँगा सिर्फ और उन औरतों का जो शहीद हो गए आजादी की लड़ाई लड़ते हुए पहला नाम पहला नाम करंगतला हाजरा करंगतला बर्वा क्या नाम करंगतला बर्वा आसाम की रहने वाली करंगतला बर्वा आसाम के एक पुली स्टेशन में ब्रिटिश का जंडा देखती है और वो कहती है कि अगर मैं ब्रिटिश का जंडा नहीं उतारी तो मेरे बच्चे पूछेंगे मुझसे कि ब्रिटिश का जंडा देखकर आप खामोश क्यों बैठी करंगतला बर्वा एक ठारा साल की ब्रिटिश का जंडा उतारते उतारते प्रिटिश गोली मारता है और वो शहीद हो जाती है आज वक्त आ गया है कि शाहीन बाग की ओरते करंगतला बर्वा बन कर दिखाएं दूसरा नम मतंगिनी हाजरा अज जिस तरह शाहिन बाग की ओरते चिला रही है मोधी गो बैक मोधी गो बैक मतंगिनी हाजरा इसी तरह चिला रही थी ब्रिटिश गो बैक ब्रिटिश पुलिस इने गोली मारती है और शहीद कर देती है इने आज वक्त आ गया है कि शाहिन बाग की ओरत मतांगिनी हाजरा बन कर दिखाएं माता मूल मती राम प्रसाद बिस्मिल की मा थी है और एक बार आप तस्वर करें कि अगर आपके बेटे को फासी लग जाए और ये मैं माँ से कह रहा हूँ कि अगर आपके बेटे को फासी लग जाए तो आप पे क्या भी देगा आपके दिल पे उस दिन माता मूल मती के बेटे राम प्रसाद बिस्मिल को फासी की सजा सुना दी गई राम प्रसाद बिस्मिल को फासी लगने के बाद एक माँ उनकी मा माता मूलमती घर लोटती है और घर लोटकर अपने दूसरे बेटों को पकरती है और चोड़ाए पला कर खड़ा करती है और कहती है कि एक बेटा शहीद हुआ तो क्या हुआ आज दूसरा बेटा में हासिर करती हूँ तो वक्त आ गया है कि हर और शाहिन बाकी मातामूल मती बन कर दिखाएं सुने आप कि ये लोग कैसा मजाग कर रहें देशवालों के साथ ये लोग कैसा मजाग कर रहें है अमित शाह अपने इंटर्वियू में कहता है कि पासपोर्ट, आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, पैन कार्ड ये सब नागरिक्ता का सुबूत नहीं है तो बताइए इसके इलावा कुछ बचा तो आपके पास इसके इलावा कुछ नहीं बचा और एक मजाग की बात सुनें आप जब कभी अमरीका जाएंगे आप तो अमरीका में आपसे पुछेगा कहां से आए हो, क्या पुछेगा कहां से आए हो, तो आपको कुछ बोलने की जरुवत नहीं पड़ेगी खेली पासपोर्ट निकाल के दिखा देंगे तो पासपोर्ट पे लिखा है Republic of India आपके पासपोर्ट दिखाने पे एक अमरीकी बोलेगा ये हिंदुस्तानी है मगर शर्म की बात है कि हमारे देश में मोधी पासपोर्ट देखके बोलेगा तो ये शर्म की बात है और ये लोग कह रहें के हिंदु भाईयों को डरने की ज़रूरत नहीं है NRC से और C.A. से तो सुनिए आज मैं या मुसल्मान नाम लेने नहीं आया हूँ सिर्फ नौन मुसलिम और हिंदु भाईयों का नाम लूँगा जो लोग NRC में और NRC के वज़े से और C.A. के वज़े से डिटेंशन कैम में जाकर उनकी मौत हो गई पहला नाम और आप याद कर ले और मैं लोगों से कहता हूँ बार बार कि हमारी पहली सीड़ी ये नहीं है कि हम धरना दे हमारी पहली सीड़ी ये है कि हम जान ले और समझ ले कि हम धरना क्यों दे रहें और इस तरह जाने और समझें कि हमारे एक 10 साल का बच्चा भी यहां खड़ा होकर मोदी को समझा दे कि एनर्सिस ये देश के सम्विदान के खिलाफ क्यों है तो दूसरी सीरी ये है कि जानने और समझने के बाद हम धरना दे और प्रोटेस करें पहला नाम दुलाल चंडरा एज 65 एक 65 साल का आदमी असाम में दुलाल चंडरा हमारे हिंदू भाई डिटेंशन कैम में दो साल रहने के बाद मर जाते हैं तो मौदी तुम किस के साथ मजाग कर रहे हो क्यो अफरोट कर रहे हो ये तुम जवाब देना होगा मौदी को कि हमारे हिंदू भाई डिटेंशन कैम में कैसे मर जाते हैं दो साल रहने के बाद दूसरा नाम दूसरा नाम सुवशतो दे age 35 ये भी इंसान के फूरे परिवार का नाम NRC लिस्ट में आता है पशुवशतो दे जी का नाम NRC लिस्ट में नहीं आता है और सुवशतो दे डिटेंशन कैम में एक साल रहने के बाद मर जाते हैं तो मोदी तुम्हें जवाब देना होगा और मान लेते हैं कि सुष्वतों दे और दुलाल चंडरा ये गरीब लोग थे तो एक ऐसा नाम बताता हूँ मैं आपको चबिंद्रा शर्मा ये 38 साल इंडियन एर फोर्स में सर्विस दिये तो मोदी तुम्हें जवाब देना होगा कि तुम क्यों फ्रॉट कर रहे हो कि तुम लोगों के साथ और देशवालों के साथ मज़ाग चो बना रहे हो अपने बास को मैं यहीं खतम करूंगा अगर आप चाहते हैं कि मेरी वीडियो आपकी वॉल तक आएं मेरे पेज पे जाके लाइक बटन को दबाईए फिर फॉलोइंग पे क्लिक कीजिए सी फर्स को दबाईए और नोटिफिकेशन आउन कर लीजिए ये तीन स्टेप और मेरी सारी वीडियो आप तक पहुँच जाएंगी